हेलो फ्रेंट्स एक बड़ पिस से आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल रोट के चबता है दोस्तों जैसा कि हम सभी जानते हैं कि जिनके बाइस भी फोर विलर्स कार होते हैं वह अपना कार्स जादा तर ही शोरूम में वाश करवाते हैं लेकिन वह क्लीन को करते हैं लेकिन प् प्रैसिंग रेट भी बहुत कम है यहां पर स्वारूपे से स्टार्टिंग है और लगभग धाइसों में खतम है थाइसों का फ्लान अगर आप यूज करते हैं तो सोच लिजे कि आपकी गारी पूरी नई जैसी हो जाती है दोस्तों तो मैं आपने कार की कंडिशन खिलाल आ हाला कारा है में अज पूरी तरसे यह गंदगी से भरी हुई है आप अब मैं गार के इंटरिनेल वंड़ा अंदर के इस्टे को धहाता हूं यह देख है यह भी सुर्ब से भरी हुई है कि पूरी तरसे धूल है कि यहां पर पूरा घंदगी भरा हुआ है यह देखिए दोस्तों कि आप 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 गारी का हालत अप गारी की हालत देखकर और रजा लगा सकते होंगे कि गारी किसमें गंधी है दोस्तों और यह पूरी तरह से क्लीन हो जाएगी थोड़ी देर में पिलाल अभी पीछे जो आप मेरे एक कार देखने टाटा शुमू इसे वाच किया जा रहा है इसके बाद ही मेरा नंबर है और थोड़ी देर मेरा नंबर आते ही वह मेरे कारी को क्लीन करने स्टार्ट कर देंगे दोस्कों और असल में इतनी कंदेगी होने का कारण ही है कि हम कल कुछ दोस्त में के पार्टी करने कहते हैं और वह एक्ट्वल में एक जंगल एधिया था और इसी कारण से गारी बहुत जादा गंदी हो चुकी है तो बढ़े रही है मेरे साथ मैं आपको कंप्लीट वीडियो दिखाता ह जोस्तो फाइनली मेरे का नंबर आ चुका है और मेरे खाली को क्लीन क्या जाएगा फिलाई पहले तो.. इस और नभी गंदेगी अगज्यर वागगद है उन्हें क्लीन किया जागा उसके बाद बाहर से में कलीन करते हैं साधीजों झाल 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 तो दोस्तों जोने मेरी कार कंप्लीट वाश की है वो है हमारे मोहबत भाई यह इन ही की शॉप है और यह पिशली उनके लिए जो की मेरे लोकेशन में अल गल बगल रहते हैं और उनी के लिए बेस्ट है क्योंकि जादा दूर से आना एक्स्पेंसिव हो जाता है पेट्रोल के वज़ा से तो दोस्तों जैसे कि मैंने कहा कि सौस से डाइसो रुपए में कारवाश आज के जमाने में बहुत कमी है दोस्तों और इतनी अच्छी तरह से सफाई सब जगह पर नहीं की जाती है तो दोस्तों उमीद करता हो कि आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा तो फिर मितने हैं एक ने वीडियो के साथ हुश र